तो नमस्कार दोस्तों मैं संदीप आप सभी का स्वागत है एक और नई वीडियो में दोस्तों आज किस वीडियो में हम बात करने वाले हैं बीए बेसी बीकॉम जो भी स्टुडेंट कानपुर इनवर्सिटी के लिए हैं उनके लिए ये वीडियो बहुत इंपॉर्टन नहीं सूचना यह नहीं नोटिफिकेशन ऐसा भी कर सकते हैं जारी की गई है जिसके बारे में आज किस वीडियो हम आपको बताने वाले तो प्लीज आप लोग वीडियो को इंड तक जरूर देखना ठीक है क्योंकि आप लोगों को जैसे मैंने बता ही रखा है कि इस भी महा कानपूर टीके लिए हैं अगर आप किसी और सिट्टेंट अगर वीडियो देख रहे तो आगली वीडियो जो आएगी कि अगर कोई भी अपदेट ऐगा अगर उन्पूर कर लिए तो आप ऑपन कर लिए तो आप देख पा रहे होंगे पूरी वेसाइड ओपन हो गई है तो तो भी नए नोट्यकेसेशन आई पर देखने को मिल जाती है तो अब बात करते हैं कि नए नौ्सित करें लिगे अ tapi झोर्व ठोड़ा एंदेर के लिए रुख जाते हैं तो दोस्तों फाइलिए पीडियोभ ऑपें हो चुकी है diferen दोस्तों उस समय मुझा कि आप की वायरस की महामारी समय चल लही है इसकी वज़ा से कुछ जो चल लही थी जो स्टूडेंट के चल लहे थे वह रुख चुके हैं तो जो कानपुर उनिवर्सिटी के जो महासची है या कुलपत जी है ठीक है तो उन्होंने कुछ इसमें बताया है कि जो स्टूडेंट के स्लेवर्स नहीं कंप्लीट हुए थे तो उनको आनलाइन वह अपना पढ़ाई कर सकते हैं और आनलाइन पढ़ाई कहां से करेंगे इसके लिए कुछ विपसाइट बताई यह जो कि हम इस वीडियो में जानेंगे चलिए पढ़ते हैं पहले सबसे पहले इसमें यह लिखा गया है दोस्तों की सब्जेक्ट आप पढ़ लीजेगा सब्जेक्ट के बारे में क्या लिखा गया यानिकी कोविड नाइंटीन नौट इस्टॉफ यू फ्राम लर्णिंग कि जो कोविड नाइंटीन है यह आपकी लर्णिंग को आपकी जो आप सीख रहे हैं उसको इस्टॉफ नहीं कर सकता तो आगे हम पढ़ते हैं देखते हैं कि महोदे महोदया कृपया उपिक्त विशेक मानी कुलपत महोदे को संबोधित सचिव बिस्विद्याले अनुदान आयूग नई दिल्ली के पत्रांग दिनांग 25-3-2020 का संदर्ब गहाण करने का कष्ट करें जिसमें सूचनायूम प्रसासर तक्नीकी ICT के माध्यम से घरो अथ्वा चात्रवासों में भी में भी ऑनलाइन लर्णिंग हित उपलद तक्नीकों से सभी फिच्छकों फिच्छार्थियों और सोध चात्रों को आउगत कराएं जाने हित सूचित किया जाता है और अगला आगे हम पढ़ते हैं जैसा कि विदित है कि हम सभी COVID-19 जैसी वाइस्विक महामारी को जड़ से म सबक्राइब कर सकते हैं चलिए आगे बढ़ते देखते क्या है यह आनलाइन लेर्णिंग के उप्योग कर सकते हैं भारत में सूचनायों प्रसासर तक्नीकी इन फॉर्मेशन एंड कॉम्निकेशन टेकनोलोजी की कैसे साधन उपलब्द हैं इंडिया में तो भाईया आनलाइन का जबाना हो गया है इं प्रस्थितियों में भी जारी कर सकता है तो आप आराम से पढ़ लीजेगा समझ लीजेगा मैंने आप लोगों का आई होप समझाया है काफी अच्छे से कि आप समझ पाएंगे तो इसमें क्या कहने मतलब है कि यह आनलाइन कुछ कोर्से आप लोगों की जो भी हैं इन पर लोगों की जो भी स्लेबर से हैं जो भी कोर्स आप पढ़ रहे थे उनकी यहां पर आपको कंप्लीट नॉलेज मिल जाएगी तो कुछ बैसाइड यहां पर की गई हैं जिनके लिंक से यह हैं तो यह वेफसाइड आप सर्च कर ली जाएगा गूगल पर ठीक आपको मिल जाएंगे तो यह सारी वेफसाइड हैं यहां पर आपको आनलाइन आप जो भी पढ़ना चाह रहे हैं जो भी आपका स्लेबर से हैं उसके अकोर्डिंग आप य यह लिखा ऐसे भी पढ़ सकते और लाइब लाइब का मतलब यह कि आप कोई लेक्चरर वहां पर लेक्चर दे रहा तो वैसे भी आप अपनी पढ़ाई कर सकते कई माध्य में तो यह सारे साइड के लिंक है तो प्लीज आप अगर पढ़ाई करना चाह रहें तो आप लोग करें आप लोगों को इनसे काफी है वहां के सचीव हैं उन लोगों के द्वारा यह सगेशन दिया राद जा रहा है कि यह लिंक से इंप्वाटेंट है आपके तयारी करने के लिए तो दोस्तों आई होप आप लोगों के जानकारी अच्छी लगी हो अगर अच्छी लगी त दोफ्तों तक्सेयर करिए जिससे वह इंफोर्मेशन पासके अगर आपको कोई भी कोई निया तो बेसक कमेंट करके पूंच सकते हैं हम उसका 100% रिप्लाई देने की पूरी कोसिश करते हैं तो वीडियो को जरूर अपने दोफ्तों तक्सेयर करिएगा सोसल मीडिया पे वाट